तो दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही हेल्दी रेसिपी। आज बनाएंगे बथुए वाली दाल और ये दाल अपने आप में बहुत ही स्वादिष्ट होती है, साथ में बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होती है। बथुआ सेहत के लिए बहुत ही अच्छा है और बथुआ खाने वालों को कभी भी खून की कमी नहीं होती। तो चलिए देर किस बात की रेसिपी को शुरू करते हैं। namaskar doston, mamtakirasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ bathuae ki dal। तो यहाँ पे मैंने बथुआ लिया है जिसे धो के महीन महीन कट कर लिया है। अब हम लेंगे छोटे कप से एक कप अरहर की दाल। आज इस दाल को थोड़ा अलग तरीके से बनाएंगे mix dal के साथ। तो अब हमने थोड़ा सा चना दाल लिया है, एक चम्मच बड़े चम्मच से, एक चम्मच बड़े चम्मच से साबुत उड़द दाल और एक चम्मच बड़े चम्मच से मैंने लिया है धुली उड़द दाल। आप धुली उड़द दाल के जगह पे मूंग की दाल ले सकते हैं या फिर जो भी दाल इसमें से आपको नहीं पसंद है उसे स्किप कर सकते हैं। नहीं तो आप सिर्फ इस रेसिपी को चने की दाल या फिर अरहर की दाल में भी बना सकते हैं। अब मैं अच्छे से दो पानी से इस दाल को वॉश करूंगी, यानी इसे रगड़ रगड़ के धो लेंगे ताकि जो भी दाल के ऊपर धूल मिट्टी है वो अच्छे से निकल जाए। तो इस तरीके से मैं अच्छे से हाथों से रगड़ के धो ली हूँ दो से तीन पानी से। अब मैं इसे थोड़ी देर के लिए भिगा दूंगी। जब आप दाल को आधे घंटे के लिए या पंद्रह मिनट के लिए इसी तरह भिगा के छोड़ देते हैं तो दाल बहुत ही जल्दी पक जाती है, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो दाल को मैंने यहाँ पे बीस मिनट तक इसी तरह से भिगा के छोड़ दिया था। अब हम इसे डाल देंगे कुकर में। ये देखिए इस तरीके से जो दाल भिगाया हुआ पानी था वो बिल्कुल साफ है। मैंने दाल धो के भिगाई थी तो मैंने पानी के साथ ही डाल दिया है। उसके बाद मैं डालूंगी बड़ी गिलास से दो गिलास पानी और पानी डालने के बाद हम डालते हैं इसमें थोड़ा सा नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, जैसा नमक आप पसंद करते हैं उस हिसाब से डाल लीजिएगा। उसके बाद हम डालेंगे इसमें हल्दी। हल्दी थोड़ी सी मैं ज्यादा ही डाल रही हूँ क्योंकि ये bathuae ki dal है तो बाद में बथुए की वजह से कलर थोड़ा सा हरा हो जाता है। अब मैंने थोड़ा सा हींग डाल दिया है। हींग सारी दालों को पचाने का भी काम करता है और हींग का स्वाद भी दाल में बहुत अच्छा आता है। इसके बाद हम डाल देंगे बथुआ जो हमने महीन कट करके रखा है, तो सारा बथुआ भी यहाँ दाल में डाल देते हैं। अच्छे से मिला लेंगे इस तरीके से एक बार। और अब हम कुकर का ढक्कन लगा लेंगे और चलते हैं फटाफट गैस की तरफ। तो मैंने कुकर को रख दिया है गैस पे और गैस पे रखने के बाद मीडियम फ्लेम पे तीन से चार सीटी आने तक मैंने दाल को पकाया है। चार सीटी आने के बाद गैस की फ्लेम को बंद करेंगे और कुकर को पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। जब कुकर अच्छे से ठंडा हो जाएगा तभी हम इसे खोल के चेक करेंगे। ये देखिए कुकर बहुत अच्छे से ठंडा हो चुका है। मैं इसे खोल के चेक कर लेती हूँ। दाल बिल्कुल परफेक्ट पक चुकी है। ये देखिए इस तरीके से एक बार मिला लेंगे। ये देखिए ताकि आपस में जो दाल है ना अच्छे से घुल मिल जाए। अब हम इसे अलग बॉल में ट्रांसफर कर लेते हैं। तो चलिए निकाल लेते हैं अलग बॉल में। ये देखिए बहुत ही हेल्दी दाल है और जो हमने दालें मिक्स करके बनाई हैं, उनसे बिल्कुल इसका अलग टेस्ट आता है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे देखिए मैंने रख लिया है कढ़ाई और कढ़ाई में डाल देंगे हम तेल। तेल डालने के बाद जैसे ही हमारा जो तेल है गर्म हो जाएगा तो जीरा डाल देंगे, उसके बाद थोड़ी सी हींग डालेंगे। दोनों चीजें अच्छे से जब चटकने लगेंगी तो अब हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। इस तरीके से bathuae ki dal बनाएँगे ना तो आप हफ्ते में चार दिन यही बना के खाएँगे। प्याज डाल दी है मैंने, उसके बाद डालेंगे हरी मिर्च और हरी मिर्च डालने के बाद मैं डालूँगी बारीक कटा हुआ लहसुन। तो 10 से 12 कलियाँ लहसुन को छील लिया था मैंने, उसे डाल दिया है। एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक डालेंगे। लहसुन इस दाल में थोड़ा सा ज्यादा डालिएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब इसे इसी तरीके से चलाते हुए फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, जब प्याज का कलर थोड़ा सा सुनहरा होने लगेगा तब हम इसमें बाकी की चीजों को ऐड करेंगे। अब देख पा रहे होंगे प्याज का जो कलर है हल्का हल्का सा चेंज होने लगा है। दाल को पकाते समय इस बात का ध्यान रखिएगा कि गैस की फ्लेम को मीडियम रखिएगा। हाई फ्लेम पे सीटी तो बहुत जल्दी जल्दी आती है, लेकिन दाल अच्छे से गलती नहीं है, पकी नहीं होती है। तो यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे से प्याज को भून लिया है, प्याज का कलर भी चेंज होने लगा है। तो अब हम इसमें थोड़े से मसालों का यूज करेंगे और मसाले डालते समय गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखिएगा। तो मैंने थोड़ा सा धनिया पाउडर डाला है, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, और दोनों चीजों को डालने के बाद इसे अच्छे से चला लेंगे सिर्फ 30 सेकंड के लिए। तो यहाँ पे 30 सेकंड बाद ही मैं डाल रही हूँ टमाटर। तो यहाँ पे दो बड़े साइज का बारीक कटा हुआ मैंने ले लिया था टमाटर, और टमाटर डाल के भी हमें अच्छे से इसमें मिक्स कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से जब टमाटर को अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे तो मैं इसका लीड लगा के छोड़ दूँगी ताकि लो फ्लेम पे टमाटर अच्छे से इसमें मैश हो जाए, दाल में उतना पक सके। अब हम थोड़ी देर के बाद देख लेते हैं। तो ये देखिए टमाटर हल्का सा सॉफ्ट हो चुका है। तो इस तरीके से दबा दबा के हम अच्छे से इसमें मैश कर देंगे। ये देखिए जब इस तरीके से टमाटर को डालते हैं ना तो दाल में अच्छा सा खट्टापन आता है और स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। अब हम तड़का लगाने के बाद इसमें डाल देते हैं दाल जो हमने बना के अलग से बॉल में रखी थी, और दाल डालने के बाद अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। ये देखिए जैसे ही इसमें एक उबाल आ जाएगा गैस की फ्लेम को बंद करूँगी और दाल को अलग बर्तन में ट्रांसफर कर लूँगी। ये देखिए बहुत ही देखने में भी अच्छी और खाने में भी स्वादिष्ट दाल बनके तैयार है। तो मैं इसे अलग बर्तन में निकाल लेती हूँ। ये देखिए एक उबाल आ चुका है।
तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे अलग बाउल में निकाल लिया है और अब लगाएंगे एक स्पेशल सा तड़का। मैंने यहाँ पे एक बड़े चम्मच से घी गरम किया है और उसके बाद उसमें दो साबुत लाल मिर्च डाल देंगे और लाल मिर्च अच्छे से फ्राई हो चुकी है तो उसके बाद डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च हाफ टी स्पून। और अब हमारा तड़का तैयार है तो हम दाल के ऊपर इसे डाल देंगे। ये तड़का बहुत ही सोधा सोधा टेस्ट देता है इस दाल में। फिर भी अगर इस तड़के को आप नहीं लगाना चाहते हैं तभी भी दाल बहुत ही टेस्टी होती है, क्योंकि हमने पहले भी एक बार तड़का लगाया है। अब ऊपर से डालेंगे हरा धनिया। दाल को देख के ही मुंह में पानी आ रहा है। आप इसे चावल से खाएं या रोटी से, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो शेयर कीजिएगा अपनी फैमिली और फ्रेंड में। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय बाय दोस्तों।